आज हम लोग स्टार्ट करते हैं न्यू टॉपिक circular motion. और देख सकते हो सबसे सिंपल एग्जांपल सोलर सिस्टम में भी मोशन जो है वो प्लानिट का क्या है? circular motion हो रहा है। तो हम लोग पहले समझते हैं रियल लाइफ में कि क्या क्या एग्जाम्पल है जिसमें कि हम लोग circular motion को विजुलाइज कर सकते हैं और कहाँ कहाँ circular motion को विजुलाइज कर सकते हैं। नेचर में तो सबसे बड़ा एग्जाम्पल circular motion का ये है, motion of a planet around sun. Sun के अबाउट प्लानेट का मोशन हो रहा है, वो circular motion हो गया। और एग्जाम्पल देखोगे, ये क्या है? एटम। एटम के अंदर में न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के चारों ओर इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है। तो इलेक्ट्रॉन का मोशन भी क्या है? circular motion है। ये पेंडुलम है। कौन सा पेंडुलम है? तो ये जो पेंडुलम है ये है कॉनिकल पेंडुलम। कॉनिकल पेंडुलम। थोड़ा सब फिगर भी नोट करते चलना है। तो अभी अब देख रहे हैं हम लोग एग्जाम्पल्स ऑफ circular motion. तो डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्पल्स में ये एक हो गया कोनिकल पेंडुलम, एक हो गया प्लानिटरी मोशन। और एग्जाम्पल कोई बता सकते हो? और कोई एग्जाम्पल? ये देख लो मोशन, इसको क्या बोलते हैं? जाइंट व्हील। जाइंट व्हील है ही खतरनाक। इसमें हर साल एक्सीडेंट हो जाता है कुछ कुछ जगहों पर। तो इसमें कित-, बहुत लोग चढ़े भी होंगे, चढ़े हो ना? हम दूर से ही देख के प्रणाम कर लेते हैं कि नहीं भाई हमारे लायक ये नहीं है। नहीं नहीं, दूर से देख के हम, हम एक बार हम प्लानिंग किए थे कि प्लानिंग किए थे कि इसमें एक बार झूले, लेकिन अगले दिन न्यूज में आ गया ना कि गांधी मैदान में बहुत बड़ा हादसा, एक नट बोल्ट इसका निकल गया और बहुत सारे लोग घायल हो गए। तो हम कहे कि अब ये सब दूसरे के भरोसे पे चलने वाला है, हम इसमें काम करने वाले नहीं, छोड़ दिए। फिर उसके बाद दूर से ही देखते हैं, circular motion के बारे में समझते हैं। ये इसमें जो ह-, कोई पर्सन अगर चल रहा है तो उसका मोशन भी कैसा मोशन हो जाएगा? Circular motion. ये चलेगा सर्कल में तो इसका मोशन भी circular motion.
ऐसा तो देखे ही होंगे, स्प्रिंट लगाते समय जो ट्रैक सब रहता है वो क्या रहता है? सर्कुलर रहता है। और जो सबसे बाहर वाला रहता है वो थोड़ा सा आगे रहता है, क्योंकि उसको ज़्यादा चलना है तो थोड़ा सा आगे उसको प्लेस किया जाता है। जो इनर सर्कल में उसको थोड़ा पहले ही रखा जाता है, क्योंकि उसको कम चलना है। तो ये सभी मोशन जो होगा वो कैसा मोशन है? circular motion है। कभी अगर मान लो कि बर्फ़ की सतह हो, आइस वाला सतह सरफेस है, मतलब फ्रिक्शन नहीं लग रहा है, फ्रिक्शन लग ही नहीं रहा है, तो क्या तुम सर्कुलर ट्रैक पे घूम पाओगे? क्या सर्कुलर ट्रैक पे घूम पाएँगे? नहीं घूम पाएँगे। क्यों नहीं घूम पाएँगे? स्लाइडिंग हो जाएगा। तो स्लाइडिंग मतलब क्या दिक्कत है स्लाइडिंग होने में? स्लाइडिंग कैसे हो जाएगा? सीधा ही दौड़ पाएँगे क्या? सर्कल में नहीं मुड़ पाएँगे? क्यों नहीं मुड़ पाएँगे सर्कल में? फ्रिक्शन नहीं लग रहा है तो फ्रिक्शन वहाँ पर क्या कर रहा है? फ्रिक्शन डायरेक्शन बदल रहा है, बहुत बढ़िया। और डायरेक्शन को बदलने के लिए टू के बीच में और ग्राउंड के बीच में फ्रिक्शन लगता है, जो किसी आदमी को बेंड कर मोड़ रहा है। अगर फ्रिक्शन ही नहीं, नहीं लगेगा तो वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज नहीं हो पाएगा, तो सर्कल में हम लोग आइस वाले प्लेटफॉर्म पे मूव नहीं कर पाएँगे। साइकिल क्या हम लोग चला पाएँगे अगर बर्फ का सतह है तो? बर्फ बोलने का मतलब आइस सरफेस बोलना तो फ्रिक्शन लेस, तो उस पर हम लोग साइकिल मूव करा सकते हैं सर्कल में? नहीं करा सकते हैं, क्योंकि फ्रिक्शन एब्सेंट हो जाएगा। अब देखो प्लानेट के बारे में तो तुम लोग देखे ही, इसका जो मोशन हो रहा है सर्कल में हो रहा है। पेंडुलम का जो बॉब है, इस बॉब का मोशन किसमें हो रहा है? सर्कल में हो रहा है। देखो इस तरह का पेंडुलम है, स्ट्रिंग है, और स्ट्रिंग को वर्टिकल से कुछ एंगल बनाकर इसको सर्कल में ऐसे घुमा रहा है तो एक कोन बन रहा है, इसको बोलेंगे कोनिकल पेंडुलम। और एक होता है सिंपल पेंडुलम, जिसको ऐसे केवल हम लोग देखते हैं क्लॉक में, पेंडुलम क्लॉक में देखते हैं कि पेंडुलम इस तरह से मूव कर रहा है, तो ये हो गया सिंपल पेंडुलम। अगर छोटे एंगल के लिए चलता है, ओसिलेट करता है, तो ये हो गया सिंपल पेंडुलम। और अगर बड़े एंगल के लिए बात करेंगे तो क्या हो गया ये पेंडुलम। और ऐसा अगर कोई चलेगा तो ये कोनिकल पेंडुलम। तो कोनिकल पेंडुलम का मोशन भी कैसा है? Circular motion. ये देख लो कितना खतरनाक, ये देख लो, शायद तुम लोग आ, कभी गए होगे इधर, हाल ही में खुला है ना सिटी सेंटर मॉल, उसमें बचपन में तो तुम लोग जा नहीं पाए कि तुम्हारे बड़े होने पर खुला है, कि बचपन में ही खुल गया था, हाल फिलहाल में खुला है ना। तो उसमें बहुत सारा टॉय रखा रहता है, बच्चा के खेलने का सामान रखा रहता है, जिसमें कि इस तरह का सर्कल में कोई घूम सकता है, कुछ लोग थ्री डी उडी में एक्सपीरियंस करता है ग्लास लगा करके। तो ये मोशन भी देख सकते हैं, जो गाड़ी का है वो कैसा है, circular motion. और एग्जाम्पल देख लो।
ये एक ऐसा सर्कुलर लूप है, ट्रैक है, ऐसा रोड है, और ऊपर से कोई चीज को गिराए तो देखो यहाँ से ये इसका मोशन कैसा है, circular motion है। साइकिल चलाते हैं, साइकिल चलाते हैं तो हम लोग देखो साइकिल ऐसे नहीं चलाते हैं, जनरली साइकिल गोलंबर पे कैसे चलाते हैं, गोलंबर यानी कि सर्कुलर टर्निंग जहां पर है, सर्कुलर टर्निंग है जहां पर, तो वहां पर क्या करते हैं हम लोग, ऐसे तो सीधा रोड पे साइकिल को सीधा चलाते हैं, सर्कुलर टर्निंग के पास तुम देखोगे या कहीं पर ओवरब्रिज पे जा रहा हो, ओवरब्रिज में मुड़ रहा है, टर्निंग आ रहा है, तो टर्निंग आते समय देखते हो बाइक वाला क्या करता है, अपने आप को बेंड कर लेता है। तो सर्कुलर टर्निंग पे भी हम लोग क्या करते हैं, साइकिल को बेंड कर लेते हैं, झुका लेते हैं। किधर झुकाते हैं, सेंटर की तरफ कि सेंटर से बाहर की तरफ? सेंटर की तरफ, जिसको हम लोग पढ़ेंगे इसमें बेंडिंग ऑफ ए साइकिलिस्ट, क्यों बेंड करते हैं, उससे क्या बेनिफिट है वो भी देखेंगे। ये तो बहुत खतरनाक है, डेथ वेल। मेला सब में देखे होगे, दशहरा में मेला उला लगता है ना, उसमें देखते हो कि डेथ वेल बहुत जगह पर ऐसा है। डेथ वेल जिसको हम लोग को दो, दो, दूर से देख करके लगता है कि हाँ बहुत खतरनाक काम है, और सही में खतरनाक काम है। उसमें भी कुछ लोग उसमें जो है ना बेवकूफ़ टाइप से क्या करता है ना कि पैसा जो ये लोगों का बाहर से दर्शक रहता है ये सब, वो सब पैसा बाहर निकाल के रहता है, ठीक है। अब ये बेचारा इधर से करते हुए आएगा और जल्दी में उसको फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में पैसा लेके निकल जाना है, और दर्शक जो है ना वो एकदम आराम से पड़ा हुआ है, ऐसा थोड़ा सा हाथ नहीं बढ़ा सकता, उसके इंतजार करता है कि और ऊपर आए और ऊपर आए, उसको कोई टेंशन नहीं, क्योंकि उसको कॉन्फिडेंस है कि ये लोग के लिए बहुत आसान काम है। और इन लोग के लिए आसान काम कैसे है, ये भी मोशन कर रहा है तो वो कैसा मोशन है, circular motion. देखते हो कि बहुत सारा कार है, चार पांच कार, बाइक वाला सब एकदम सर्कल में घूम रहा है। तो सारे ये सर्कल में घूमने के लिए अगर इस ट्रैक को मान लो स्मूथ नहीं बना करके स्मूथ बना दे पूरी तरह से, तो क्या ये बाइक वाला कार वाला उसमें घूम सकता है? नहीं घूम सकता है। अगर एकदम इसको ऐसा इंक्लाइन बनाया गया है, देख सकते हो कि जो डेथ वेल है उसको ऐसा इंक्लाइन बनाया गया थोड़ा सा इस तरह से, एकदम खड़ा नहीं है, वर्टिकल नहीं है। वर्टिकल रहेगा तो फिर बहुत मुश्किल होगा, एकदम रफ बनाना पड़ेगा। इसको थोड़ा सा इंक्लाइन बनाया गया है, उससे क्या है कि उसको ऊपर चढ़ने में, circular motion करने में आसानी होता है। सारे एग्जाम्पल हम लोग को समझना है कि circular motion में होने के लिए क्या कंडीशन नेसेसरी है। चलो हो गया कंप्लीट। अब देखो पहले समझते हैं कि सारे एग्जाम्पल, जितना भी एग्जाम्पल हम लोग देखे, सारे एग्जाम्पल के पीछे circular motion के पीछे कौन सा कॉन्सेप्ट काम कर रहा है। circular motion. तो सबसे पहले तो समझ लो कि circular motion किस तरह का मोशन है, क्या डेफिनेशन हो गया है, motion in a circular path, motion of a body इस तरह से ये सब है circular motion. इतना एग्जाम्पल बताया है, सबको सारे में एक कनेक्शन खोजना है, सारे मोशन में एक कॉमन चीज पता करना है कि क्या चीज कॉमन है। सारे चीज़ों में, सारे एग्जाम्पल में एक कॉमन बात सबको पता करना है, कौन सा कॉमन है सब में। सर्कुलर पाथ तो ठीक है, वो तो कॉमन है, इस, इससे कुछ अच्छा बताओ। अच्छा, बचपन में महाभारत देख करके कितने लोग कृष्ण भगवान बनने की कोशिश किए, चक्र नहीं मिल पाया तो क्या किए, पत्थर को रस्सी में बांध लिए और ऐसे हाथ में नचा करके जा रहे हैं। ठीक है, किए हो ना स्कूल में, बने किए ही हो तो नोट कर लिया ना, मिटा दें इसको। अब देखो पत्थर वाला जो एग्जाम्पल है उससे तुमको आइडिया लग जाएगा हम क्या पूछना चाह रहे हैं। एक स्टोन है जो टाइड है विथ ए स्ट्रिंग, और इस स्टोन को तुम इस सर्कल में रोटेट कर रहे हो, इस सर्कल में इसको घुमा रहे हो इस तरह से, पत्थर बांध दिए रस्सी में और उसको ऐसे घुमा रहे हैं, जो कांटेक्ट में आया वो दूर भाग रहा है तुमसे, एकदम घुमाते घुमाते स्पीड बढ़ाए जा रहे हो, बढ़ाए जा रहे हो, रस्सी पता चला टूट गई, रस्सी कमजोर थी तो टूट गई, ये पत्थर क्या सर्कल में घूम पाएगा? उसके बाद टूटने के बाद सर्कल इसका जो ऑब्जेक्ट का जो मोशन है वो कैसा रहता है? स्ट्रेट तो नहीं ना रहेगा, सीधा ऐसे थोड़े पत्थर घुमा रहे हैं तो स्ट्रेट एकदम सीधा ऐसे जा रहा है, ऐसा नहीं, वो फ्री फॉल मोशन हो गया, रस्सी से अलग हो गया तो उसका मोशन कैसा हो गया, प्रोजेक्टाइल मोशन हो गया। तो वहाँ से जब पत्थर जो है रस्सी से टूट के गिरा तो उसका मोशन हो गया free fall motion, projectile motion. तो प्रोजेक्टाइल मोशन के पहले वो पत्थर सर्कल में कब घूम रहा था, उसके लिए क्या जरूरी है कि स्ट्रिंग लग, अ, टाइट होना चाहिए। स्ट्रिंग अगर लूज है तो क्या सर्कल में घूम पाएगा? सर्कल रस्सी बांध दियो पत्थर में, ऐसी स्ट्रिंग लूज पड़ा हुआ धरती पे, तुम उसको थोड़ा सा उठा करके इसे टाइट कर रहे हो, जब टाइट हो गया तब सर्कल में घूमना शुरू किया। स्ट्रिंग टाइट होने का मतलब क्या है, उसको सर, पत्थर को स्ट्रिंग क्या करेगा, खींचेगा। तो स्ट्रिंग क्या करता है, पुल करता है। तो ये सर्कल में क्यों चल रहा है, क्योंकि स्ट्रिंग इसको पुल कर रहा है, इसको सेंटर की ओर खींच रहा है। जब तक ये स्ट्रिंग है तब तक ये सर्कल में घूमेगा, पत्थर कहीं भी जाएगा, लेकिन उसको स्ट्रिंग क्या कर रहा है, कॉन्स्टेंटली सेंटर की तरफ उसको पुल कर रहा है। तो किसी पार्टिकल को सर्कल में घूमते रहने के लिए क्या जरूरी है, सेंटर की ओर फोर्स लगना चाहिए। यहाँ देखो प्लानिटरी मोशन में, <clears throat> प्लानिटरी मोशन में देख लो कि सन और अर्थ, <clears throat> सन और अर्थ के बीच में कौन सा फोर्स लग रहा है? ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है। ग्रेविटेशनल फोर्स कैसा, किस नेचर का है? अट्रैक्टिव इन नेचर। तो ये सन के पास बहुत ज़्यादा मास है तो इस पर कुछ इफेक्ट पता नहीं चल रहा, लेकिन अर्थ को सन क्या कर रहा है, अपनी ओर खींच रहा है। और हर समय अर्थ को सन सेंटर की ओर खींच रहा है, इसलिए सर्कल में चल पा रहा है। जिस दिन ग्रेविटेशनल फोर्स लगना बंद हो जाए तो अर्थ सीधा ऐसे बाहर निकल जाएगा। तो ये प्लानिट का मोशन सर्कल में क्यों हो रहा है? क्योंकि इस पे हमेशा प्लानिट मान लो यहाँ पहुंच गया तो फिर सन के द्वारा फोर्स इधर लग जाएगा। प्लानिट यहाँ पहुंचा, इसका वेलोसिटी इस तरफ है, लेकिन सन के द्वारा फोर्स इस तरफ लग जाएगा। फिर मान लो प्लानिट यहाँ पहुंचा, इसका वेलोसिटी अलोंग टेंजेंट है, लेकिन फोर्स हमेशा सन की तरफ लगेगा। तो हर केस में देख सकते हो एक कॉमन चीज है कि कोई भी ऑब्जेक्ट अगर सर्कल में मूव कर रहा है तो उस पर एक फोर्स लग रहा है सेंटर की तरफ, चाहे वो ग्रेविटेशनल फोर्स हो, चाहे वो tension force exerted by string हो, चाहे ये कोनिकल पेंडुलम है, इसी को देख लो, ये भी सर्कल में घूम रहा है तो इस पर फोर्स कौन सा लग रहा है, स्ट्रिंग का टेंशन लग रहा है। टेंशन का दो कंपोनेंट होगा, एक वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल जो सर्कल के सेंटर की ओर लगा। तो हर समय सेंटर की तरफ फोर्स लग रहा है। न्यूक्लियस में देखो कौन सा चार्ज होता है, पॉजिटिव। इलेक्ट्रॉन के पास चार्ज कौन सा है, निगेटिव। तो प्लस चार्ज निगेटिव को अपनी ओर अट्रैक्ट कर रहा है तो हमेशा सेंटर की ओर फोर्स लग रहा है, इसलिए सर्कल में मूव कर रहा है। गाड़ी हम लोग चला पाते हैं सर्कल में, सर्कुलर टर्निंग पे गाड़ी, कार, कार, साइकिल, मोटरसाइकिल कुछ भी चलाते हैं, कोई व्हीकल, तो सर्कल में क्यों घूम रहा है? क्योंकि वहां पे फ्रिक्शन लग रहा है। फ्रिक्शन किधर लगता है? फ्रिक्शन लगता है सेंटर की तरफ। तो गाड़ी के पहिया और ग्राउंड के बीच में जो फ्रिक्शन लग रहा है वो फ्रिक्शन सेंटर की तरफ लग रहा है। तुम जब भी साइकिल चलाते हो सर्कुलर टर्निंग पे, तो अगर बिना झुके साइकिल चला रहे हो तो तुम्हारे लिए क्या जरूरी है कि रफ होना चाहिए सरफेस। सरफेस रफ होगा तो फ्रिक्शन क्या करेगा, सेंटर की ओर लग करके तुम्हारे स्पीड को बेंड करेगा और तुमको सर्कल में चलाएगा। तो किसी भी चीज को सर्कल में चलते रहने के लिए यानी circular motion के लिए नेसेसरी एंड सफिशिएंट कंडीशन क्या है कि there should be some force towards centre of the circle. तो सारे एग्जाम्पल में कॉमन चीज मिला कि सारे केस में क्या हो रहा है कि सेंटर की ओर एक फोर्स लग रहा है। और तुम लोग नाम सुने होंगे सेंट्रीपिटल फोर्स, सुना हुआ है। तो ये जो फोर्स सेंटर की तरफ लग रहा है उसको क्या बोलते हैं, सेंट्रीपिटल फोर्स। यहां पर सेंट्रीपिटल फोर्स किस फॉर्म में है, टेंशन फोर्स है। यहां पर कौन सा फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स है, स्ट्रिंग फोर्स है। यहां पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, यहां पे कौन सा फ्रिक्शन फोर्स है। तो ये सारा फोर्स एक साथ क्या बोल सकते हैं कि ये सब मिल करके सेंट्रीपिटल है। सेंट्रीपिटल का मतलब कोई ऐसा फोर्स नहीं कि जो अलग से होता है, एग्जिस्ट करता है। सेंट्रीपिटल का मतलब है कि चाहे वो फोर्स ग्रेविटेशनल हो, टेंशन हो, फ्रिक्शन हो, नॉर्मल हो, इलेक्ट्रोस्टैटिक हो, कोई भी फोर्स हो, जो टोटल फोर्स सेंटर की तरफ़ होगा, उस टोटल फोर्स के का नाम क्या दे दिया गया है? सेंट्रीपिटल। जैसे मान लो किसी ऑब्जेक्ट पे तीन फोर्स लगा तो तुम तीनों को मिलाकर के एक रिजल्टेंट फोर्स बोलते हो तो उसके रिजल्टेंट फोर्स को नया फोर्स थोड़े है। रिजल्टेंट फोर्स क्या है? तीन फोर्स का सम है। मान लो दो फोर्स का रिजल्टेंट बोल रहे हो, बहुत सारे फोर्स का रिजल्टेंट फोर्स बोल रहे हो मतलब सबका सम तो कोई चीज़ सर्कल में चल रहा है तो उस पर सेंटर की ओर जितना भी फोर्स लग रहा हो सकता है कि दो फोर्स लग रहा हो, तीन फोर्स लग रहा हो, एक ही फोर्स लग रहा हो, सारे फोर्स का सम सेंटर की तरफ़ करेंगे तो उसका नाम क्या दे दिया गया है? सेंट्रीपिटल फोर्स। पिटल मतलब टुवार्ड्स, तो जो सेंटर की तरफ़ है तो net force toward centre equals to centripetal force. यानी कि circular motion के लिए नेसेसरी कंडीशन क्या है कि there should be some centripetal force on the particle. अब हम लोग ये समझेंगे कि क्या circular motion में कौन कौन सा जो टर्म है वो यूज़ में आता है। तो एक टर्म सर्कुलर के लिए क्या आता है? सेंटर, और दूसरा आता है रेडियस। तो पहले देख लो, हम लोग दो पहले समझते हैं टर्म सेंटर और रेडियस का मतलब हम लोग जानते हैं पहले से। जैसे ये मान लो सेंटर है, ये सर्कल है, और सर्कल का ये क्या हो गया? सेंटर, और ये हो गया रेडियस, रेडियस और सेंटर। सर्कल के लिए हम लोग दो टर्म यूज़ करते हैं, सेंटर और रेडियस। अब सबको ये बताना है, इधर हो गया था ना, अब सबको ये बताना है कि मान लो हम तो बोले कि motion of a particle on a circular path is called circular motion. अब मान लो कि कोई ऐसा रास्ता है, कोई आर्बिट्ररी रोड ट्रैक है, रोड है, इस तरह का रोड है, कोई ऐसा रोड है, ठीक है, या कोई प्रोजेक्टाइल ही है, किसी ऑब्जेक्ट को तुम थ्रो कर दिए तो थ्रो करने पर वो किस तरह से जाता है, वो कौन सा पाथ को फॉलो करता है, उसका नाम क्या है, याद नहीं आ रहा है, कौन सा बोला? पैराबोला। पैराबोला को मतलब जो सर प्रोजेक्टाइल है, किसी चीज को तुम थ्रो करते हो कुछ एंगल बना के, तो वो पैराबोलिक पाथ को फॉलो करता है, तो सर्कल नहीं ना है। तो क्या इस प्रोजेक्टाइल के मोशन को circular motion के रूप में विजुअलाइज कर सकते हैं? क्या कोई ऑब्जेक्ट इस ट्रैक पे चल रहा है तो उसके मोशन को circular motion के रूप में विजुअलाइज कर सकते हैं? ये बताना है। क्या इसके मोशन को भी circular motion बोल सकते हैं? बोलो, क्या नहीं बोल सकते हैं? तो देखो, circular motion, हर तरह के मोशन को circular motion के रूप में विजुअलाइज कर सकते हैं। कैसे? जैसे देखो, यहाँ पर कोई भी कर्व पाथ है तो कर्व पाथ के लिए उसका हर छोटा छोटा लेंथ कंसीडर करो। जैसे मान लेते हैं कि इस कर्व पाथ का हम ये छोटा सा लेंथ कंसीडर किए हैं, यहाँ पर एक छोटा सा लेंथ लिए, एक लेंथ मान लो कि यहाँ पर ले लिए। ये जो छोटा सा लेंथ लिए, बहुत छोटा, वेरी वेरी स्मॉल, यानी कि एलिमेंट्री, तो एलिमेंट्री लेंथ लिए तो ये एलिमेंट्री लेंथ एक सर्कल का, एक सर्कल का पोर्शन माना जाएगा। एक छोटा सा लेंथ लिए तो ये किसी न किसी सर्कल का हिस्सा है, तो उसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो सर्कल है उसको ड्रॉ कर दो। तो इसके कॉरेस्पॉन्डिंग जो सर्कल है उसको ड्रॉ किए, ये सर्कल हो गया, ठीक है। और ये जो लेंथ लिए थे, ये लेंथ, ये लेंथ इस सर्कल का हिस्सा माना गया, पार्ट माना गया। तो जब कोई पार्टिकल इस पोजीशन पे पहुंचेगा, इस पार्ट पे पहुंचेगा, तो हम बोलें कि वो उस समय पार्टिकल का मोशन इस सर्कल का circular motion है। तो किसी कर्व का हर एक छोटा सा हिस्सा एक सर्कल का हिस्सा माना जाएगा। जैसे यहाँ पर, तो यहाँ के कॉरेस्पॉन्डिंग सर्कल क्या होगा, तो यहाँ कॉरेस्पॉन्डिंग जो सर्कल होगा कुछ ऐसा होगा, सर्कल कुछ ऐसा होगा। ये जो छोटा सा लेंथ लिए वो इस सर्कल का हिस्सा माना गया। जब कोई पार्टिकल चल करके यहाँ से यहाँ पहुंचेगा तो हम सोचेंगे, हम बोलेंगे कि पार्टिकल का मोशन इस सर्कल का circular motion है। यहाँ पहुंचेगा तो बोलेंगे कि पार्टिकल का मोशन इस सर्कल का circular motion है। यहाँ पर पहुंचेगा तो बोलेंगे कि पार्टिकल का मोशन इस सर्कल का circular motion है। तो <clears throat> हम लोग कर्व के लिए क्या डिफाइन करते हैं, जैसे सर्कल के लिए डिफाइन करते हैं सेंटर और रेडियस, उसी तरह से कर्व के लिए डिफाइन करते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर और रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो यहाँ पर इस कर्व का, इस पॉइंट का रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या है, ये है रेडियस ऑफ कर्वेचर, और ये कहा जाएगा सेंटर ऑफ कर्वेचर। इस तरह से अगर कर्व का हम इस पार्ट को देखें तो इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर कहाँ होगा, यहाँ पर होगा, और ये होगा रेडियस ऑफ कर्वेचर। अब बताओ कि कर्व का रेडियस ऑफ कर्वेचर कहाँ पर ज्यादा है, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है, तो कहाँ पर ज्यादा है रेडियस ऑफ कर्वेचर, कहाँ का रेडियस बड़ा है, बी का। जो पोर्शन ज्यादा फ्लैट है तो उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर बड़ा होगा, जो पोर्शन जितना ही कर्व्ड है उसका रेडियस क्या होता है, छोटा है, और जो कर्व ज्यादा फ्लैट है उसका रेडियस बड़ा है। कहीं भी तो रोड पे जाते हो तो क्या लिखा रहता है कि आगे शार्प टर्न है, हिंदी में लिखा रहता है आगे तीखा मोड़ है, देखो ना, शार्प टर्न है मतलब कि रोड अचानक मुड़ रही है। तो जहां पर बहुत ज्यादा बेंडिंग हो रहा है वहां पे रेडियस कम है, और जहां पे बेंडिंग कम हो रहा है वहां पे रेडियस ज्यादा है। एकदम स्ट्रेट रोड है तो स्ट्रेट रोड को भी क्या मान सकते हैं, सर्कल मान सकते हैं, नहीं मान सकते हैं, मान सकते हैं। कैसा सर्कल, सर्कल ऑफ, जैसे सर्कल रेडियस बढ़ाते जाओ, ये सर्कल और रेडियस बढ़ा दो और बढ़ा दो और बढ़ा दो, एकदम इन्फानाइट कर दो, तो क्या बन जाएगा, स्ट्रेट लाइन। तो स्ट्रेट लाइन भी क्या है, एक सर्कल है, सर्कल ऑफ इन्फानाइट रेडियस, जिसका सेंटर कहां पर है, इन्फिनिटी पर है। तो स्ट्रेट लाइन मोशन को भी तुम circular motion के रूप में विजुअलाइज कर सकते हो। कोई भी कर्व पाथ पे चल रहा, टेढ़ा मेढ़ा कोई भी रास्ता है, जिगजैग कोई भी पाथ है, उसके मोशन को भी तुम circular motion के रूप में विजुअलाइज कर सकते हो। अब बताओ प्रोजेक्टाइल के मोशन को circular motion विजुअलाइज कर सकते हैं?
कर सकते हैं। कोई भी छोटा सा इसमें पोर्शन लो और उस पोर्शन के कॉरेस्पॉन्डिंग जो सर्कल होगा उस समय हम बोलें कि पार्टिकल का मोशन इस सर्कल का circular motion है। तो हम लोग किसी भी कर्व के लिए क्या डिफाइन करेंगे? दो टर्म फिर से डिफाइन करेंगे, सेंटर ऑफ कर्वेचर और एक radius of curvature. Centre of curvature and radius of curvature. Centre of curvature का मतलब किसी कर्व का कोई छोटा सा हिस्सा लेंगे वो किस सर्कल का पार्ट माना जाएगा, सर्कल का जो सेंटर होगा वो कहा जाएगा centre of curvature of the curve. हो गया, ये हो गया radius of curvature, radius of curvature और सेंटर ऑफ कर्वेचर। जो ज़्यादा फ्लैट है वहाँ पर रेडियस ऑफ कर्वेचर ज़्यादा कि कम होगा? ज़्यादा होगा। Will be having greater, greater radius of curvature. The motion of a body on any curve path can be visualized as a circular motion. यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं कि कोई भी कर्व पाथ पे अगर कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है तो उसका मोशन कहा जा सकता है circular motion. तब तो सबको circular motion का मतलब समझ में आ गया। अब देखते हैं कि circular motion कितने तरह का हो सकता है, कितने टाइप में उसको बांट सकते हैं। अगर मान लो कि एक circular motion ऐसा है जिसमें ऑब्जेक्ट का स्पीड हर जगह पर सेम है, जैसे यहाँ पर मान लो कि इसका स्पीड भी है, यहाँ भी स्पीड भी है, यहाँ भी स्पीड भी है, सभी जगह पर इसका स्पीड सेम है, सभी जगह पर इसका स्पीड कांस्टेंट है। और एक ऐसा circular motion है जिसमें कि स्पीड चेंज कर रहा है, जैसे मान लो कि इसमें स्पीड इसका यहाँ पर we one है, यहाँ पर we to है, यहाँ पर मान लो ऐसा हो गया we three, किसी और पोजीशन पर मान लो यहाँ पर हो गया we four, V five. दोनों में डिफरेंस समझ में आ रहा है? एक में स्पीड क्या है? कांस्टेंट, और एक में स्पीड है वेरिएबल। तो जो circular motion होगा जिसमें कि स्पीड कांस्टेंट रहेगा उसको बोलेंगे कौन सा? यूनिफॉर्म circular motion. और ये वाला कौन सा? नॉन यूनिफॉर्म। तो दो तरह का circular motion हो गया, यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म। ये हो गया यूनिफॉर्म circular motion और ये है non uniform, non uniform circular motion. कोई दिक्कत नहीं ना, सबको समझ में आ गया? यूनिफॉर्म circular motion क्या डेफिनेशन? जिसमें स्पीड रहे कांस्टेंट। अब तुम circular motion, सर्कुलर टर्निंग पे, गोलंबर पे एकदम कांस्टेंट स्पीड से गाड़ी चला रहे हो तो तुम्हारा मोशन गाड़ी का कैसा है? यूनिफॉर्म। और स्पीड कम कर रहे हो, ज़्यादा कर रहे हो तो कौन सा हो गया? नॉन यूनिफॉर्म। अब एक दो छोटा सवाल पूछ देते हैं, सबका सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। कॉन्सेप्ट समझ ही गए, नाम डेफिनेशन समझ गए, यूनिफॉर्म नॉन यूनिफॉर्म। चलो एकदम आसान सा सवाल, इतना आसान कि तुम सोच भी नहीं सकते हो। चलो बताओ कौन सा answer, which can be true, इसमें से कौन सत्य सही सही हो सकता है? In a uniform circular motion velocity of the body remains constant, in a uniform circular motion velocity of the body changes, in a uniform circular motion velocity must change. And तीसरा लास्ट में है नन। ट्रू है ए, ए लग रहा है सही, और किसी का कुछ और सही लग रहा है तो बोलो यार। ए और बी, देखो अगर दो एक या एक से ज़्यादा, एक से ज़्यादा सही तो सब आंसर बताना पड़ेगा, एक केवल सही बताओगे और दूसरा सही वाला जो है छोड़ दिए तो गलत माना जाएगा। ए बी सी तीनों सही है, डी में कोई सही नहीं है, ए और बी सही है। देखो ए किसी को गलत लग रहा है, कोई यहाँ पे ऐसा आदमी जो किसको गलत लग रहा हो बताओ। इन ए, ध्यान सुनो क्या बोल रहे हैं, in a uniform circular motion velocity, velocity of the body remains constant. Uniform circular motion का डेफिनेशन क्या लिखवाए थे?
Speed constant, speed constant, direction क्या है? चेंज हो रहा है। तो डायरेक्शन अगर चेंज हो गया तो वेलोसिटी क्या हो गया? चेंज हो गया। इसलिए अगर सब गलती से ऐसा मिस्टेक करोगे तो क्या हो जाएगा? गलती हो जाएगा। ध्यान रखना कि यूनिफॉर्म circular motion का डेफिनेशन क्या है? स्पीड रिमेन्स कांस्टेंट, देखो लिखवा दिए थे, speed constant, speed constant, speed constant है लेकिन डायरेक्शन चेंज हो गया वेलोसिटी का, तो वेलोसिटी क्या हो गया? चेंज हो गया। ये वेलोसिटी वेलोसिटी दोनों सेम है, चेंज हुआ कि नहीं हुआ? ये ऊपर की तरफ था अब इधर हो गया, तो वेलोसिटी क्या हो रहा है? हमेशा चेंज हो रहा है, वेलोसिटी हमेशा चेंज हो रहा है, तो ये ऑप्शन क्या हो गया? गलत हो गया। In a non uniform circular motion velocity of the body changes. Non uniform हो चाहे यूनिफॉर्म हो, वेलोसिटी तो चेंज होगा ही, तो नॉन यूनिफॉर्म में चेंज हो रहा है, कहाँ गलत है? सही बात है ना ये, तो बी ऑप्शन सही है। अब आ जाओ सी पे। In a uniform circular motion velocity must change, सही है। डायरेक्शन तो चेंज होना ही है, कहीं भी जाएगा डायरेक्शन चेंज हो रहा है तो वेलोसिटी तो चेंज होना ही होना है। स्पीड कांस्टेंट रह सकता है, वेलोसिटी मस्ट चेंज, तो सी ऑप्शन सही है। इसलिए समझ गया ना डिफरेंस डेफिनेशन। ये सब छोटा आसान क्वेश्चन, लेकिन बहुत सारे लोग इसमें जो है ना जल्दीबाजी में गलती करते, क्या रे यूनिफॉर्म circular motion मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट, गलत हो गया। वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं बोल के क्या बोलना है? स्पीड कांस्टेंट। वेलोसिटी तो हमेशा चेंज हो रहा है क्योंकि डायरेक्शन चेंज हो रहा है। अब बताओ कि किसी ऑब्जेक्ट के पास एक्सेलरेशन है तो एक्सेलरेशन क्या करता है? एक्सेलरेशन चेंज लाता है किसमें? वेलोसिटी में। और किसी का वेलोसिटी चेंज हो रहा है मतलब उसके पास क्या है? एक्सेलरेशन है। तो circular motion के लिए हम तो शुरुआत में ही बोल दिए थे कि कोई चीज circular motion में है यानी कि उस पर फोर्स लगना चाहिए किधर? सेंटर की ओर। और फोर्स लगता है मतलब एक्सेलरेशन है, तो फोर्स जिधर लगता है उधर एक्सेलरेशन होता है। तो फोर्स लग रहा है सेंटर की ओर तो एक्सेलरेशन भी होगा किधर? सेंटर की ओर। तो अगर कोई चीज सर्कल में घूम रहा है कांस्टेंट स्पीड के साथ, स्पीड कांस्टेंट है, तो उसके पास एक्सेलरेशन है किधर है? सेंटर की तरफ, क्योंकि हमेशा फोर्स लग रहा है सेंटर की ओर, तो सेंटर की ओर एक्सेलरेशन है। अगर तुम स्पीड बढ़ा रहे हो, अगर गाड़ी चला रहे हो सर्कुलर टर्निंग पे, मान लो कि सर्कुलर टर्निंग बढ़ा है और गाड़ी का स्पीड बढ़ाए जा रहे हो, अगर कांस्टेंट स्पीड चला रहे हो तो तुम्हारे पास एक्सेलरेशन केवल है सेंटर की ओर, जिसका नाम है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। Centripetal acceleration.
उसका और क्या नाम है? रेडियल एक्सेलरेशन। एक और नाम है नॉर्मल एक्सेलरेशन। तो अगर कोई पार्टिकल ऑब्जेक्ट कांस्टेंट स्पीड के साथ सर्कल में घूम रहा है तो उसके पास एक ही एक्सेलरेशन है केवल सेंटर की ओर, जिसका नाम है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, रेडियल एक्सेलरेशन या नॉर्मल एक्सेलरेशन। लेकिन अगर तुम मान लो कि स्पीड बढ़ा रहे हो तो स्पीड बढ़ाने के लिए क्या चाहिए? एक तो सर्कल में घुमाने के लिए सेंटर की ओर फोर्स चाहिए, वो तो चाहिए ही, और स्पीड बढ़ाने के लिए क्या चाहिए? टेंजेंट की तरफ भी फोर्स चाहिए। जैसे मान लो कोई सर्कल है, ये सर्कल है, ठीक है, तो ऐसे करते हैं, सर्कुलर पाथ है, और सर्कुलर पाथ में तुम स्पीड लगातार बढ़ा रहे हो, अगर कांस्टेंट स्पीड चला रहे हो तो सेंटर की तरफ एक एक्सेलरेशन हो गया, एक एक्सेलरेशन हो गया किधर? सेंटर की ओर, जिसका नाम क्या है? नॉर्मल एक्सेलरेशन या रेडियल एक्सेलरेशन या सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। लेकिन अगर मान लो कि तुम स्पीड को बढ़ा रहे हो, यहाँ पर स्पीड 10 था, यहाँ स्पीड 10 हो गया 20, हर समय स्पीड बढ़ रहा है, तो स्पीड किधर बढ़ता है? जब वेलोसिटी की तरफ एक फोर्स लगता है। जब वेलोसिटी यहाँ पर इधर पहुंचा तो इधर एक फोर्स लगा, जब ऑब्जेक्ट यहाँ पहुंचा तो इसका वेलोसिटी इस तरफ हो गया, इस समय एक और फोर्स लग गया। तो हर समय वेलोसिटी के डायरेक्शन में एक फोर्स लग रहा है, मतलब टेंजेंट के अलॉन्ग एक फोर्स लग रहा है, और टेंजेंट के अलॉन्ग फोर्स लगकर क्या देगा? टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। तो अगर कोई ऑब्जेक्ट कांस्टेंट स्पीड से घूम रहा है तो उसके पास केवल एक एक्सेलरेशन है, नॉर्मल, सेंट्रीपिटल या रेडियल। और अगर स्पीड बढ़ रहा है या घट रहा है तो उसके पास एक और एक्सेलरेशन है, टेंजेंशियल। तो दो तरह का एक्सेलरेशन हो सकता है circular motion में, एक है ए एन और दूसरा है ए टी। तो अब देखते हैं acceleration, acceleration in a circular motion. Circular motion में एक्सेलरेशन सबसे पहला फॉर्मूला यही याद करेंगे। अगर मान लो कि कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है वेलोसिटी भी के साथ in a circle of radius R, तो उस ऑब्जेक्ट के पास एक एक्सेलरेशन तो फिक्स्ड हो गया कि होना ही है, वो है सेंटर की तरफ, उसका वैल्यू कितना होगा? We square by are. तो एक एक्सेलरेशन हो गया सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, और इसका एक और नाम क्या है? रेडियल एक्सेलरेशन और नॉर्मल नॉर्मल एक्सेलरेशन। इसको हम लोग रिप्रेजेंट किससे करेंगे? इसको रिप्रेजेंट करेंगे ए एन से। A N, A N, A N बराबर कितना होगा? ए एन बराबर होगा वी स्क्वायर बाई आर. ये तो समझ में आ गया ना सबको। अगर कोई चीज़ सर्कल में घूम रहा है तो उस पर एक सेंटर की ओर एक्सेलरेशन उस ऑब्जेक्ट का होगा सेंटर की ओर, जिसका वैल्यू कितना होगा? V square by R. Direction किधर होगा? सेंटर की ओर। नाम इसका पड़ गया है कौन कौन सा? सेंट्रीपिटल। नाम के पीछे कारण समझ गए, सेंटर की तरफ, पीटल मतलब तरफ, टुवार्ड्स, और रेडियल मतलब रेडियस के लॉन्ग, और नॉर्मल क्यों पड़ा? नॉर्मल यानी कि परपेंडिकुलर। तो ये एक्सेलरेशन जो है वो वेलोसिटी के क्या है? परपेंडिकुलर है। एन है सेंटर की तरफ और वो वेलोसिटी के परपेंडिकुलर, तो इसका नाम नॉर्मल पड़ गया, नॉर्मल एक्सेलरेशन। देखो अगर कोई चीज सर्कल में चल रहा है तो ये तो होना ही ना है, क्या ये जीरो हो सकता है? जीरो होने के लिए मतलब क्या है? भी का वैल्यू जीरो। तो भी जीरो होने का मतलब तो circular motion ही नहीं है। अगर कोई circular motion में है तो ये तो होना ही तय है, ये तो मस्ट है। इसलिए क्या लिखे कि there must be an acceleration towards centre, क्योंकि भी कुछ ना कुछ तो होगा, सर्कल में चल रहा है तो सेंटर की ओर एक्सेलरेशन तो होना मस्ट है। और स्पीड अगर बढ़ेगा तो टेंजेंशियल हो सकता है। अगर स्पीड कांस्टेंट टेंजेंशियल नहीं होगा, लेकिन स्पीड अगर गाड़ी का बढ़ा रहे हैं, हर समय स्पीड बढ़ रहा है तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी है, तो दूसरा एक्सेलरेशन हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। तो दूसरा एक्सेलरेशन हो गया टेंजेंशियल। फॉर्मूला सबको याद हो गया ना? फॉर्मूला क्या है? We square by are. अब दूसरा एक्सेलरेशन है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। चलो अब देखो दूसरा टेंजेंशियल एक्सेलरेशन, इसको ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे एटी से। ये कब लगेगा? जब किसी का स्पीड चेंज करेगा। If speed changes, speed changes, then then there will be An acceleration along tangent, along tangent of the circle, tangent of the circle. और इसका वैल्यू कितना होगा ये तो समझ गए कि अगर किसी का स्पीड चेंज हो रहा है तो टेंजेंट के अलॉन्ग एक्सेलरेशन होगा। जैसे मान लो किसी का स्पीड बढ़ रहा है तो वेलोसिटी इस डायरेक्शन में है, वेलोसिटी इस डायरेक्शन में है तो यहाँ पर एक्सेलरेशन भी सेम डायरेक्शन में होगा। अगर मान लो कि यहाँ पर पहुँचा तो वेलोसिटी इस डायरेक्शन में हो गया तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन भी इसी डायरेक्शन में हो जाएगा। ये जब ए टी और भी दोनों सेम डायरेक्शन में है तो इसका स्पीड क्या होगा, बढ़ेगा। हर समय जिधर वेलोसिटी है उधर ही एक्सेलरेशन है, तो हर समय स्पीड बढ़ रहा है, तो यहाँ से बोल सकते हैं कि स्पीड इंक्रीज कर रहा है, स्पीड इंक्रीजेज। लेकिन अगर मान लो कि इसका उल्टा हो, अगर मान लो कि वेलोसिटी इस डायरेक्शन में है और गाड़ी में ब्रेक लगाए हैं, सर्कुलर टर्निंग में देखते हो ना, गाड़ी का ब्रेक लगाने पे गाड़ी का स्पीड कम होता है, तो वेलोसिटी इस तरफ है और ब्रेक लगाए तो फ्रिक्शन अपोजिट में इधर भी लग गया और फ्रिक्शन इधर लग करके स्पीड को कम कर दिया और एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में दे दिया, तो एटी हो गया अपोजिट। तो अगर वेलोसिटी और एटी अपोजिट हो जाए तो इसमें स्पीड क्या होगा, डिक्रीज करेगा। तो इस केस में स्पीड क्या हो रहा है, डिक्रीजेज। तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन किधर लगता है, along tangent of the circle. और किस इसका मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे, ये तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन चलते स्पीड चेंज हो रहा है, तो हम टेंजेंशियल एक्सेलरेशन को डिफाइन करेंगे rate of change of speed with respect to time. तो it is, it is defined as rate of, rate of change of speed, rate of change of speed, और किसके रिस्पेक्ट में, विथ रिस्पेक्ट टू टाइम। जब भी रेट की बात करेंगे तो इसे बताना पड़ेगा किसके रिस्पेक्ट में, तो विथ रिस्पेक्ट टू टाइम। तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन बराबर क्या होता है, rate of change of speed with respect to time.
यानी कि ऐसे बोलेंगे कि ए का वैल्यू क्या है? Rate of change of speed with respect to time. और सबको याद होगा कि जब भी ऐसे बोलते हैं रेट ऑफ चेंज ऑफ ये विथ रिस्पेक्ट टू टाइम तो क्या करना पड़ता है? डिफ्रेंसिएशन। यानी कि differentiation d d t, differentiation with respect to time किसका? डिफ्रेंसिएशन किसका? स्पीड का। ये हो गया टेंजेंशियल एक्सेलरेशन का डेफिनेशन। ए टी टेंजेंशियल एक्सेलरेशन बराबर होगा rate of change of speed with respect to time. तो, तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है? चलो एक और आसान सवाल। In a uniform circular motion normal acceleration of particle remains constant. Normal acceleration का डेफिनेशन बता चुके हैं। नॉर्मल एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड कितना होता है? V square by R, V square by R. और यूनिफॉर्म circular motion का मतलब भी क्या है? कांस्टेंट है। यूनिफॉर्म circular motion मतलब स्पीड कांस्टेंट, स्पीड कांस्टेंट है। भी बोलने का मतलब यहाँ पर कौन सा स्पीड मोड लगा देते हैं, डायरेक्शन मत सोच लो। तो स्पीड कांस्टेंट और फॉर्मूला जानते हैं वी स्क्वायर बाई आर. तो भी कांस्टेंट है तो V square by R constant है, तो इसलिए पहला ऑप्शन क्या लग रहा है? सही लग रहा है। कहीं कुछ छूट तो नहीं रहा है? कुछ छूट सकता है तो देखो फिगर ड्रॉ कर लो। नॉर्मल एक्सेलरेशन का मतलब क्या है? किधर? सेंटर की तरफ। जब पार्टिकल यहाँ पर पहुँचा है तो इसके पास एन का डायरेक्शन इस तरफ है। वैल्यू कितना होगा? एन बराबर, एन बराबर होगा वी स्क्वायर बाई आर. ठीक है, स्पीड कांस्टेंट है, यूनिफॉर्म circular motion में स्पीड कांस्टेंट है, यहाँ पहुँचा तो भी स्पीड क्या है? सेम है। और नॉर्मल एक्सेलरेशन किधर हो जाएगा? इस तरफ हो जाएगा। एन का वैल्यू अभी भी क्या रहेगा? एन का मैग्नीट्यूड अभी भी वी स्क्वायर बाई आर है। अब बताओ पहला ऑप्शन सही गलत है? सही है। In uniform circular motion particle moves, normal acceleration of the particle remains constant. Normal acceleration यहाँ पर है, वैल्यू कितना? वी स्क्वायर बाई आर. यहाँ भी कितना? वी स्क्वायर बाई आर. लेकिन डायरेक्शन चेंज हुआ कि नहीं हुआ? हो गया। डायरेक्शन चेंज हो गया तो चेंज हो गया वेक्टर। कोई वेक्टर कांस्टेंट कब कहा जाएगा? जब उसका मैग्नीट्यूड डायरेक्शन दोनों सेम रहे। तो यहाँ पर तो बोला गया मैग्नीट्यूड नहीं ना बोला गया है, नॉर्मल एक्सेलरेशन रिमेन्स कांस्टेंट। ये ऑप्शन क्या हुआ? गलत हो गया। नहीं समझे?
तुम ही बताओ ना, हम तो एक बार समझ लो इसको अच्छे से। देखो क्या बताए, बोला गया कि नॉर्मल एक्सेलरेशन कांस्टेंट, हम बोलते हैं फोर्स कांस्टेंट है, इसका मतलब डायरेक्शन भी कांस्टेंट, मैग्नीट्यूड भी कांस्टेंट। किसी वेक्टर को बोला जाए कांस्टेंट, बोल दिए वेलोसिटी कांस्टेंट, तो वेलोसिटी कांस्टेंट का मतलब क्या है? डायरेक्शन भी कांस्टेंट, मैग्नीट्यूड भी कांस्टेंट। एक्सेलरेशन कांस्टेंट मतलब डायरेक्शन मैग्नीट्यूड दोनों कांस्टेंट। यहाँ पर एक्सेलरेशन को कांस्टेंट बोला जा रहा है। देखो यहाँ पर एक्सेलरेशन इस तरफ है, जब यहाँ पहुंचा तो एक्सेलरेशन इधर हो गया, यहाँ पहुंचा एक्सेलरेशन डायरेक्शन इधर हो गया। हर समय एक्सेलरेशन डायरेक्शन क्या हो रहा है? चेंज हो रहा है। पहले इधर था फिर इधर हो गया, डायरेक्शन हर समय चेंज हो रहा है, मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है। अगर बोलते हैं कि नॉर्मल एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट तो ये ऑप्शन सही होता है, लेकिन केवल हम बोल के छोड़ दिए कि नॉर्मल एक्सेलरेशन कांस्टेंट, तो ये गलत हो गया। ये ऑप्शन क्या हो गया? गलत, क्योंकि मैग्नीट्यूड कांस्टेंट डायरेक्शन चेंजेज। क्यों कांस्टेंट नहीं रहा है? डायरेक्शन चेंज हो रहा है। आंसर के पीछे कारण क्या है? Direction of A N changes, इसलिए कांस्टेंट बोलना गलत हो गया। अब दूसरा, दूसरा में कुछ गलत है? क्या डेफिनेशन लिखा है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन का? हाँ, स्पीड का डिफरेंशिएशन बताता है ए टी। अब वही लिख के हम बताए हैं, वही है कि अलग है? कुछ अलग है। क्या इसमें गलत है? वेलोसिटी लिख दिए हैं, वेक्टर साइन, यहाँ पर क्या लगना चाहिए था? Mod. Rate of change of speed लिखे थे ना उसमें डेफिनेशन में, तो स्पीड क्या होता है? वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड। वेलोसिटी अगर लिख के कोई छोड़ दिया तो ये क्या हो गया? स्टेटमेंट गलत, ये गलत हो गया। रेट ऑफ चेंज ऑफ वेलोसिटी बता रहा है ये, इसलिए तुम इस बात को ध्यान में रखो, माइन्यूट बहुत छोटा सा डिफरेंस है। Tangential acceleration is rate of change of speed, कोई बोल दिया कि rate of change of velocity तो गलत हो जाएगा। Rate of change of velocity बोलना गलत है। और तो तीसरा, दूसरा भी गलत हो गया ना, दूसरा गलत। तीसरा, in a non uniform circular motion, कोई भी circular motion हो उसमें वेलोसिटी और एक्सेलरेशन क्या हो रहा है? चेंज हो रहा है। ये तो सही हो गया ना, तो केवल सी ऑप्शन सही है। देखो ये सब क्वेश्चन तुम्हारा एकदम आसान क्वेश्चन है, जेई नीट इस सब में आ जाएगा, तुमको पता भी है, कॉन्सेप्ट भी है, लेकिन मिस्टेक करके मैक्सिमम लोग आता है, क्योंकि छोटा छोटा मिस्टेक समझ रहा है ना, डेफिनेशन को ध्यान से नहीं पढ़े। तो बी ऑप्शन में क्यों गलत हुआ? क्योंकि ए टी बराबर लिखेंगे D D T of, D D T of velocity का मैग्नीट्यूड, ये सही होगा। अगर ऐसा लिखेंगे ए टी बराबर D D T of velocity, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा।
तो, तो बेसिक बेसिक बात हो गया। अब हम लोग देखते हैं दोनों का कैलकुलेशन पहले करते हैं कि एन का वैल्यू कि, कितना कैसे निकालें कितना होगा और ए टी का कितना। एक दो सवाल बनाओ सब आसान आसान सवाल। चलो एक दो कैलकुलेशन के लिए फॉर्मूला का में वैल्यू पुट करके निकालना है। एन का वैल्यू, गाड़ी का स्पीड दे दिए, रेडियस दे दिए, एन का फॉर्मूला जानते हो we square by are, तो वैल्यू कितना होगा। देखो क्या होता है, नॉर्मल एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या है, ए एन इक्वल्स टू होता है वी स्क्वायर बाई रेडियस। तो हम लोग भी को लाएँगे मीटर पर सेकंड में और रेडियस को मीटर में, तो 108 किलोमीटर पर आवर यानी कि कितना मीटर पर सेकंड, कितना 30 मीटर पर सेकंड। कितना समय से मल्टीप्लाई किए, फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करोगे किलोमीटर पर आवर बदल जाएगा किससे, मीटर पर सेकंड, तो आ गया 30 मीटर पर सेकंड। तो भी का वैल्यू 30 मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर, रेडियस को किससे बदलेंगे, मीटर में, दो किलोमीटर यानी कि 2000 मीटर, तो कितना आ गया 900 बटा 2000 metre per second square, nine by twenty, zero point four five. चलो इस क्वेश्चन को देखो, तो अब दोनों इस बार निकालना है, ए टी और ए एन, टेंजेंशियल और नॉर्मल दोनों एक्सेलरेशन निकालना है। तो अब देखो इसमें सबका आंसर आ गया है। पहला भी बराबर कितना बोला गया, टी स्क्वायर प्लस टू। जो स्पीड है ऑब्जेक्ट का, पार्टिकल का, वो टाइम पे चेंज कर रहा है, टाइम पे डिपेंड कर रहा है, ये फॉर्मूला है। तो पूछा गया नॉर्मल एक्सेलरेशन कब, t equals to one second, t equals to one second पर v का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो पहले t का वैल्यू वन पुट करो, तो वन स्क्वायर प्लस टू हो गया थ्री मीटर पर सेकेंड, क्योंकि वेलोसिटी है मीटर पर सेकेंड में दिया हुआ और टाइम सेकेंड में, भी निकल गया। और ये कब निकालना है, टी बराबर वन सेकेंड पे, तो भी मिल गया। अब बताना है ए एन, ए एन बराबर क्या होता है, वी स्क्वायर बाई रेडियस, तो भी का वैल्यू कितना है तीन का स्क्वायर, रेडियस कितना है दो मीटर, तो ये आंसर किसमें आ गया metre per second square, nine by two. T बराबर वन सेकेंड बोला गया तो वन सेकेंड पे भी निकाले, वी स्क्वायर बाई are किए। अब दूसरा क्वेश्चन में पूछा गया ए टी, ए टी निकालना है। ए टी निकालने के लिए अभी टाइम नहीं पुट करना है। ए टी का डेफिनेशन क्या है? ए टी का डेफिनेशन है d d t of speed, d d t of v, d v by d t. तो भी का डिफ्रेंशिएशन कर दो तो कितना आएगा differentiation? Two T, T square का हो गया टू टी और टू का कांस्टेंट है तो उसका ज़ीरो, टू टी आ गया। अब टाइम का वैल्यू पुट करो, ये तो टी टाइम पे ना आया। अब पूछा गया टी बराबर कितने पे? टी बराबर वन सेकेंड पे, तो ए टी का वैल्यू हो गया टू इंटू टाइम का वैल्यू पुट कर दो वन, तो आ गया two metre per second square. सबका आंसर आया ना इतना? चलो एक क्वेश्चन और, तो इस बार सबको ए टी एन निकालना है टी बराबर दो सेकंड पे। तो भी का वैल्यू कितना दिया हुआ है वो पहले नोट कर लेते हैं। भी इक्वल्स टू है T Q plus T square plus one. पहले क्या निकालना है? ए टी, तो ए टी निकाल लेते हैं। ए टी निकालने का फॉर्मूला क्या है? D V by D T, D V by D T, ठीक है। तो डी डी टी और भी का वैल्यू क्या है पुट कर दो। भी का वैल्यू है T Q plus T square plus one. अब डिफ्रेंशिएशन करना है टी क्यू का, नीचे में टी है तो सीधे क्या कर देंगे, पावर को मल्टीप्लाई और एक पावर कम कर देंगे, थ्री टी स्क्वायर। डिफ्रेंशिएशन जब भी करते हैं ना तो ऐसा रखना है कि मान लो कि ऊपर में है एक्स के पावर तीन, तो नीचे क्या होना चाहिए एक्स, तब इसका वैल्यू क्या पुट करोगे, इसका वैल्यू को थ्री एक्स स्क्वायर है, ठीक है, ये फॉर्मूला है। ऐसा नहीं कि यहाँ पे टाइम रख देंगे तो डिफ्रेंशिएशन कर लेंगे, ऐसा गलत हो जाएगा। तो ये जो यहाँ पर वेरिएबल है वही नीचे में होना चाहिए, यहाँ पर एक्स होना चाहिए, तो लिख देंगे थ्री एक्स स्क्वायर। चलो इसका कर लो, तो टी क्यू नीचे टी है, टी क्यू है तो सीधे हो गया three T square, two T square कितना हो जाएगा टू टी, और कांस्टेंट कितना हो गया जीरो। ये आ गया, ये ए टी का वैल्यू आ गया किस समय, टी टाइम पर, टी टाइम पर आया है, अभी वैल्यू नहीं पुट किया है। अब वैल्यू पुट करें, कितना समय पूछा गया है, टी बराबर दो सेकेंड, दो सेकेंड पर ए टी बराबर कितना, तो इसमें सब जगह क्या पुट कर देंगे, दो पुट करेंगे, तो three into two square plus two into two, तो कितना आ गया सिक्सटीन आ गया, तो sixteen metre per second square. अब आ जाओ ए एन निकालने पर, तो ए एन का फॉर्मूला क्या है, V square by R, V का वैल्यू पुट कर दो, तो वी का वैल्यू हम पहले टी पे निकाल लेते हैं, तो जो वैल्यू पुट कर दो, तो T Q plus T square plus one का whole square by radius, radius कितना है फोर। अब पुट करो टाइम का वैल्यू, किससे पूछा गया दो सेकेंड, टी बराबर दो सेकेंड, तो ए एन का वैल्यू दो पुट कर दें सब में, तो दो का तीन पावर तीन कितना हो गया? आठ। दो का पावर दो, चार प्लस एक के स्क्वायर बाई चार तो हो गया one sixty nine by four metre per second square, forty two point two five. ठीक है, सबका आ गया ना ऐसा? चलो तो यहाँ तक तो कोई दिक्कत अब नहीं हो रहा है।